हेलो स्टूडेंट, मैं सद्दाम सर Saral Rasayan यूट्यूब चैनल पर आपका इस्तकबाल करता हूं। हमने अपने प्रीवियस वीडियो के अंदर ऑक्सीजन एंड ऑक्सीजन की प्रॉपर्टी और कुछ ऑक्साइड के बारे में जनरल इंट्रोडक्शन लिया था। आज हम फिर से एक बार ऑक्साइड पढ़ेंगे, उसके बाद Ozone पढ़ेंगे और लास्ट टॉपिक जो आज का हमारा होगा वो होगा sulphur के एलोट्रोप्स। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ऑक्साइड्स। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये जानना चाहिए कि ऑक्साइड का फॉर्मेशन कैसे होता है। तो जब भी कोई मेटल, नॉन मेटल या मेटलॉइड ऑक्सीजन से रिएक्शन करेगी तो उनके कॉम्बिनेशन से जो कंपाउंड बनेगा उस कंपाउंड को ऑक्साइड कहते हैं। तो बेसिकली हम यहाँ पे कह सकते हैं oxygen react with metal, non metal and metalloid formed different type of oxide, they are following types. अब ये ऑक्साइड कितने टाइप्स के होते हैं उनके बारे में बात करनी है। तो फर्स्ट ऑक्साइड जो लेंगे हम एसिडिक ऑक्साइड। नेम से ही क्लियर है, एसिडिक ऑक्साइड वो ऑक्साइड होते हैं जो वाटर से रिएक्शन करके एसिड का फॉर्मेशन करें। It means those oxide which are formed acid on reaction with water are called acidic oxide. अब यहाँ पे एक मेन पॉइंट ध्यान रखना है कि इन एसिडिक ऑक्साइड का फॉर्मेशन कैसे होता है। तो जब भी नॉन मेटल ऑक्सीजन से रिएक्शन करके जो कंपाउंड बनाएगी वो सारे ऑक्साइड जो होंगे एसिडिक ऑक्साइड होंगे। It means हम यहाँ पे कह सकते हैं these oxide are formed by the reaction of non metal with O two. Next कहें बात इसमें तो those oxide which formed acid on reaction with water are called acidic oxide. अब इनके एग्जाम्पल की बात करें तो एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे CO2 की रिएक्शन वाटर से करवाई है, SO2 की रिएक्शन वाटर से करवाई है, P4O10 की रिएक्शन वाटर से करवाई है। और जब इनकी वाटर से रिएक्शन करवाई जाती है तो वाटर से रिएक्शन करवाने पर CO2 बनाता है कार्बोनिक एसिड, SO2 बनाएगा सल्फ्यूरस एसिड और P4O10 बनाता है फॉस्फोरिक एसिड। तो ये सारे के सारे जो है एसिडिक ऑक्साइड है। नेक्स्ट ऑक्साइड की बात करें तो वो है basic oxide. Basic oxide mainly जो फॉर्म्ड होते हैं वो मेटल से रिएक्शन करने पर होते हैं। It means these oxide are formed by reaction of metal with O2। यानी जब भी मेटल की ऑक्सीजन से रिएक्शन करवाई जाए तो जो कंपाउंड बनेगा उस कंपाउंड को बेसिक ऑक्साइड कहते हैं। अब इन बेसिक ऑक्साइड की डेफिनेशन देखना चाहें, those oxide which formed base on reaction with water are called basic oxide. अब इसके कुछ एग्जाम्पल देखें हम इसके अंदर, तो फर्स्ट लिया हमने कैल्शियम ऑक्साइड, सोडियम ऑक्साइड, इनकी रिएक्शन वाटर से करवाई तो कैल्शियम की रिएक्शन करवाने पर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना। Na2O sodium oxide की रिएक्शन वाटर से करवाने पर NaOH बना, जो कि बेस है। नेक्स्ट बात करें इसके अंदर एम्फोटेरिक ऑक्साइड। अब एम्फोटेरिक ऑक्साइड का मीन्स ये है कि ऐसे ऑक्साइड जो एसिड और बेस दोनों की तरह एक्ट करते हैं, यानी कि अगले वाला कंपाउंड जिससे रिएक्शन हो रही है वो एसिड है तो हमारा जो ये ऑक्साइड होगा वो बेस का वर्क करेगा। इफ अगले वाला कंपाउंड जिससे कि ऑक्साइड की रिएक्शन करवा रहे हैं वो बेस है तो हमारा ऑक्साइड जो है एसिड की तरह रिएक्ट करेगा। तो यहाँ पर इन ऑक्साइड का बिहेवियर जो है उस कंपाउंड के ऊपर डिपेंड करता है कि कंपाउंड का नेचर कैसा है। तो बेसिकली हम यहाँ पे कह सकते हैं कि they are act as both acid and base. अब इसके एग्जाम्पल देखना चाहें तो HCl की रिएक्शन Al2O3 से करवाई, एलुमिना से करवाई या एल्यूमिनियम ऑक्साइड से करवाई, तो HCl एक एसिड है और एसिड की रिएक्शन Al2O3 से करवाई जा रही है। तो जब हमारा कंपाउंड एसिड था तो एलुमिना जो है एक बेस का वर्क कर रहा है और सॉल्ट बनाता है। और अपने को ये मालूम ही है कि एसिड और बेस की रिएक्शन होती है तो सॉल्ट प्लस वाटर निकलता है। तो यहाँ पर HCl acid है तो बेस कौन हुआ, Al2O3, और दोनों मिलकर क्या बना रहे हैं, वाटर प्लस सॉल्ट। तो ये था इसका एग्जाम्पल। नेक्स्ट बात करें NaOH की। नेक्स्ट रिएक्शन लें, NaOH की हम रिएक्शन करवा दें Al2O3 से, तो NaOH सबको मालूम है कि एक बेस है और ये बेस जब Al2O3 से रिएक्शन करता है तो क्या बनता है, सॉल्ट बनता है। और ये जो सॉल्ट बना है it means हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर Al2O3 जो वर्क कर रहा है एक एसिड का वर्क कर रहा है। तो अगला कंपाउंड कैसा है उसके ऊपर इनका नेचर जो है डिपेंड करता है। एसिड है तो खुद बेस की तरह बिहेव करेगा और बेस है तो खुद एसिड की तरह बिहेव करेगा। नेक्स्ट टाइप ऑफ ऑक्साइड जो है वो है न्यूट्रल ऑक्साइड। ये गिनती के चार या पांच है, सीधा लर्न रखना है, यानी कि ये एसिड और बेस दोनों की तरह बिहेव नहीं करते हैं। तो कौन कौन से हैं, carbon monoxide, नाइट्रिक ऑक्साइड, NO मतलब नाइट्रिक ऑक्साइड, N2O मतलब nitrous oxide, H2O water. अब N two O, N two O आपने कई बार सुना होगा, जिसको लाफिंग गैस कहते हैं, नाइट्रस ऑक्साइड है, लेकिन NO जो है नाइट्रिक ऑक्साइड है, ये आप ध्यान रखें। तो ये चार नेम है जो आपको ध्यान रखना है, carbon monoxide, nitric oxide, nitrous oxide और वाटर। नेक्स्ट बात करें इसके अंदर, ये ऑक्साइड जो होते हैं न तो किसी एसिड से कंबाइन होंगे, न ही बेस से कंबाइन होंगे और न ही साल्ट का फॉर्मेशन करेंगे। नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा है वो है Ozone. आप सभी को मालूम है कि Ozone मेन कंपोनेंट है स्ट्रेटोस्फीयर का, जो कि हमारी हार्मफुल यूवी रेज से प्रोटेक्शन करता है। और एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है जो ध्यान रखना है कि ozone is a isotope of oxygen. Oxygen का आइसोटोप होता है and it main component of stratosphere of earth atmosphere which protect us from UV rays. अब हम बात करेंगे इसके मेथड ऑफ प्रिपरेशन की। अब हमें यहाँ पर जो है लैब मेथड का डिस्कशन नहीं करना है, सिर्फ स्ट्रेटोस्फीयर में Ozone कैसे बनती है उसका डिस्कशन हमें करना है। बाकी लैब मेथड तो सेवरल्स हैं, लेकिन हमें सिर्फ जो है स्ट्रेटोस्फीयर में कैसी फॉर्म होती है उसके बारे में डिस्कस करना है। तो मेथड जो है from O two, first of all हमें O2 को क्या करना है, ब्रेक डाउन करना है, यानी कि सनलाइट की प्रेजेंट में, सनलाइट की प्रेजेंट में ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल दो ऑक्सीजन एटम में ब्रेक डाउन हो जाएगा और ये जो सिंगल ऑक्सीजन बना है इस ऑक्सीजन को बोलते हैं नेसेंट ऑक्सीजन। ये नेसेंट ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है और ये नेसेंट ऑक्सीजन जो है और ये जो रिएक्शन होती है इस रिएक्शन के दौरान बहुत ज़्यादा एनर्जी निकलती है, इस कारण से इसको एक्सोथर्मिक रिएक्शन बोलते हैं। अब यहाँ पर ये जो नेसेंट ऑक्सीजन बना है ये नेसेंट ऑक्सीजन हाईली रिएक्टिव होने के कारण सीधा ऑक्सीजन मॉलिक्यूल से रिएक्शन करेगा और Ozone का फॉर्मेशन कर देगा। तो सिंपल से दो स्टेप में इसका फॉर्मेशन होता है स्ट्रेटोस्फीयर में, पहले ऑक्सीजन का डिकम्पोजिशन और नेक्स्ट जो है नेसेंट ऑक्सीजन का एडिशन टू ऑक्सीजन मॉलिक्यूल, इन दो स्टेप में इसका फॉर्मेशन होता है। नेक्स्ट बात करें इनकी प्रॉपर्टीज़ की, तो फर्स्ट प्रॉपर्टी जो इसकी है वो ये है कि ये लाइट येलो ब्लू कलर का होता है गैसियस स्टेट में।
लिक्विड स्टेट के अंदर ये ब्लू कलर का होता है और सॉलिड स्टेट के अंदर ये वॉयलेट कलर का होता है। यानी कि ये ऐसा सब्सटेंस है जो हर स्टेट में अलग-अलग कलर का दिखाई देता है। नेक्स्ट बात करें इसके अंदर कि ये वाटर से हैवी होता है क्योंकि इसकी डेंसिटी ज़्यादा होती है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो है वो ये है कि ozone is a strong oxidising agent which give nascent oxygen. यहाँ पे ऑक्सीजन हटा दें और उसकी जगह Ozone लिखें तो Ozone ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है क्योंकि उसमें ऑक्सीजन तो पहले से ही प्रेजेंट है और जैसे ही Ozone को ब्रेक डाउन करेंगे और ब्रेक डाउन करने पर क्या बनेगा, ऑक्सीजन बनेगा। यानी किसी भी सब्सटेंस को ऑक्सीजन देना है तो कौन काम में आ रहा है, Ozone काम आ रहा है, और जो ऑक्सीजन देता है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। तो Ozone ब्रेकडाउन होके नेसेंट ऑक्सीजन और ऑक्सीजन मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन करते हैं। नेक्स्ट बात करें इसके अंदर क्वांटिटेटिव एनालिसिस ऑफ Ozone, यानी Ozone को हमें मेज़र करना है कि कितने अमाउंट के अंदर है, तो वो कैसे होता है लैब के अंदर वो देखना है। तो इसके अंदर हमें क्या करना है कि Ozone की रिएक्शन हमें के आई से करवानी है फर्स्ट ऑफ ऑल। तो Ozone की रिएक्शन जैसे ही के आई से करवाएंगे तो हमारे पास आई टू लिबरेट होगी, यानी आई टू हमें ऑब्टेन होगी। ये जो आई टू लिबरेट हुई है इसको कलेक्ट करके टाइट्रेट करवानी है सोडियम थायोसल्फेट से, और उसके बेस पर जो हमें ओ थ्री का अमाउंट एनालाइज कर सकते हैं। टाइट्रेशन का नाम आपने सुना ही होगा इलेवेंथ क्लास में, प्रैक्टिकल आपने किए हैं, उस प्रैक्टिकल के अंदर टाइट्रेशन होता है और टाइट्रेशन का मीन्स क्या होता है, किसी नॉन सॉल्यूशन की हेल्प से अननोन सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन को कैलकुलेट करना। टॉपिक जो है वो है स्ट्रक्चर ऑफ Ozone. Ozone के अंदर ऑक्सीजन के तीन मॉलिक्यूल हैं। अब ये तीन मॉलिक्यूल किस तरीके से अरेंज होते हैं, किस टाइप से बॉन्डिंग करते हैं, उसके बारे में हमें पूरा इंट्रोडक्शन लेना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं फर्स्ट ऑक्सीजन बनाता हूँ, फिर नेक्स्ट देखा जाए इसके अंदर तो मैं सेकंड ऑक्सीजन और थर्ड ऑक्सीजन बनाता हूँ। अब यहाँ पर हमको एक बात क्लियर रखनी है कि ऑक्सीजन के पास आउटर मोस्ट सेल में सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब सिक्स इलेक्ट्रॉन है और ये इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करते हैं, और किस तरीके से पार्टिसिपेट करते हैं और किस टाइप का बॉन्ड बनाते हैं उसके बारे में हमें देखना है। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, फर्स्ट ऑफ ऑल फर्स्ट और सेकंड ऑक्सीजन के बीच में मैं एक डबल बॉन्ड बना देता हूँ, यानी कि फर्स्ट ऑक्सीजन के दो इलेक्ट्रॉन बॉन्ड फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट कर चुके हैं। अब टोटल इलेक्ट्रॉन कितने बचे, फोर। इस फोर में से दो इलेक्ट्रॉन तो मैंने एज ए लोन पेयर की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दिए, रिमेनिंग बचे दो इलेक्ट्रॉन वो भी लोन पेयर की फॉर्म में हो गए। फर्स्ट ऑक्सीजन के पास सिक्स इलेक्ट्रॉन।
नेक्स्ट लेते हैं हम सेकंड ऑक्सीजन। अब सेकंड ऑक्सीजन के पास भी छः इलेक्ट्रॉन है, अब सेकंड ऑक्सीजन के पास भी सिक्स इलेक्ट्रॉन है, बट इन सिक्स इलेक्ट्रॉन में से दो इलेक्ट्रॉन तो double bond participate, double bond में पार्टिसिपेट कर चुके हैं, रिमेन बचे फोर इलेक्ट्रॉन। अब इन फोर इलेक्ट्रॉन में से दो इलेक्ट्रॉन को मैं इस तरीके से रिप्रेजेंट करता हूँ। तो अब यहाँ पे देखिए टोटल इलेक्ट्रॉन हो गए फोर सेकंड ऑक्सीजन के पास, दो डबल बॉन्ड में और दो जो है लोन पेयर की फॉर्म में प्रेजेंट है। अब फिर इस पर मैंने जो है सेकंड ऑक्सीजन पर एक प्लस चार्ज लगाया। प्लस चार्ज का मीन्स क्या है कि एक इलेक्ट्रॉन इसने अगले वाले ऑक्सीजन को डोनेट किया है। अब एक इलेक्ट्रॉन अगले वाले ऑक्सीजन को डोनेट करने के बाद इसके पास एक इलेक्ट्रॉन बचा और इलेक्ट्रॉन डोनेट करने के बाद ये बॉन्ड का फॉर्मेशन कर रहा है अपना एक इलेक्ट्रॉन के थ्रू। तो सेकंड और थर्ड ऑक्सीजन के बीच में जो बॉन्ड बना है उस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन आए कहाँ से हैं? सेकंड ऑक्सीजन से। तो सेकंड ऑक्सीजन ने अपना एक इलेक्ट्रॉन थर्ड ऑक्सीजन को दिया, तो जिसने इलेक्ट्रॉन दिया है it mean second oxygen ने इलेक्ट्रॉन दिया है, इस पर पॉजिटिव चार्ज है, और थर्ड ऑक्सीजन ने इलेक्ट्रॉन लिया है, it means negative charge है। तो इस तरीके से इस बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन हुए। तो इस सेकंड वाले ऑक्सीजन पर भी देखा जाए तो दो इलेक्ट्रॉन तो डबल बॉन्ड के, एक lone pair, total four electron. Next बचा इसके अंदर एक सिंगल बॉन्ड जिसके दो इलेक्ट्रॉन, यानी कुल मिला के कितने हो गए? सिक्स इलेक्ट्रॉन इसके कंप्लीट हो गए। लास्ट देखें थर्ड वाला ऑक्सीजन, इस थर्ड वाले ऑक्सीजन के अंदर एक माइनस चार्ज लगा है। क्यों? क्योंकि इसने सेकंड वाले ऑक्सीजन से इलेक्ट्रॉन लिया है। और उसके बाद यहाँ पर मैंने एक लोन पेयर बता दिया, यानी टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो गए? थ्री हो गए। उसके बाद एक लोन पेयर और, टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो गए? फाइव हो गए। और एक लोन पेयर और, टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो गए? सेवन हो गए। अब बात आप यहाँ पे कहोगे, अब आप ये बात कहोगे कि इलेक्ट्रॉन तो सिक्स होते हैं ऑक्सीजन के पास, लेकिन सेवन कहाँ से? और सेवन इसलिए है क्योंकि ऑक्सीजन ने एक इलेक्ट्रॉन जो है सेकंड ऑक्सीजन से लिया है। तो इस तरीके से इसका जो है स्ट्रक्चर ड्रॉ होता है। अब इसमें रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाना चाहें तो सिर्फ इतना सा चेंजेज आएगा कि जहां पर ऑक्सीजन पर माइनस चार्ज थर्ड पर आया है, अब जो नया स्ट्रक्चर बनेगा उसमें ऑक्सीजन पर चार्ज जो है फर्स्ट पर आ जाएगा, और सेकंड और थर्ड के बीच में डबल बॉन्ड और फर्स्ट और सेकंड के बीच में सिंगल बॉन्ड आ जाएगा। तो इस तरीके से जो है हमारे पास Ozone का स्ट्रक्चर होता है। और आज का जो हमारा लास्ट टॉपिक है वो है एलोट्रॉप्स ऑफ sulphur. sulphur के थ्री एलोट्रॉप्स होते हैं। First is alpha sulphur, beta sulphur, gamma sulphur. Alpha sulphur को रोम्बिक sulphur, बीटा sulphur को बीटा sulphur को मोनोक्लिनिक sulphur और गामा sulphur को प्लास्टिक sulphur भी कहते हैं। तो फर्स्ट बात करेंगे इसके अंदर कि ये एलोट्रॉप्स प्रिपेयर कैसे होते हैं। तो हमने एक sulphur की रॉड ली है, उस रॉड पर हम कार्बन डाइसल्फाइड गैस को फ्लो करें तो हमें जो ऑब्टेन होगा अल्फा sulphur ऑब्टेन होगा, यानी कि sulphur की रॉड के ऊपर से कार्बन डाइसल्फाइड गैस हमें गुजारनी है तो अल्फा sulphur होगा। अब, अब इस अल्फा sulphur को 369 केल्विन टेम्परेचर दे दिया जाए तो ये बीटा sulphur में चेंज हो जाएगा। कि इसी sulphur रॉड को हीट किया जाए तो हीट करने पर ये मॉल्टन स्टेट में यानी पिघल जाएगा। अब इस मॉल्टन sulphur पर हम ठंडा पानी जैसे ही उड़ेलेंगे या ठंडे पानी का फ्लो करेंगे तो ये चेंज हो जाएगा गामा sulphur के अंदर। तो एक sulphur की रॉड से ही कार्बन डाइसल्फाइड हीटिंग करके और टेम्परेचर चेंज करके अल्फा, बीटा और गामा sulphur हम ऑब्टेन कर सकते हैं। अब हम फर्स्टली पढ़ेंगे अल्फा sulphur या रोम्बिक sulphur. इसका जो फर्स्ट पॉइंट है वो ये है कि ये एलोट्रॉप जो होता है बाकी सभी एलोट्रॉप से हाईली स्टेबल होता है और येलो क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है। नेक्स्ट पॉइंट जो इसका है ये एग्जिस्ट करता है एस एट की फॉर्म में। नेक्स्ट पॉइंट जो इसका है इसको प्रिपेयर कैसे किया जा सकता है, तो carbon di sulphur, carbon disulphide flow करनी है sulphur रॉड पर। नेक्स्ट इसका स्ट्रक्चर देखें इसके अंदर, तो स्ट्रक्चर में मुझे sulphur के एट एलिमेंट बनाने हैं, तो मैं यहाँ पर sulphur के जल्दी से एट एलिमेंट बना देता हूँ। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर जो है एट एलिमेंट रिप्रेजेंट कर दिए। अब इन एट एलिमेंट को आपस में कनेक्ट करना है, तो ये कनेक्ट होने के बाद कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर बनेगा और इस स्ट्रक्चर के फॉर्म में जो है ये एग्जिस्ट करते हैं। नेक्स्ट बात करें सेकंड जो है बीटा sulphur या मोनोक्लिनिक sulphur. बीटा sulphur को प्रिपेयर करने के लिए अल्फा sulphur पर 369 केल्विन टेम्परेचर देना है और देते ही ये चेंज हो जाएगा किसमें, बीटा sulphur में। अब यहाँ पर एक पॉइंट ध्यान रखना है कि जब अल्फा sulphur को 369 केल्विन टेम्परेचर दिया जाता है तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये एक पोरस लेयर का फॉर्मेशन करता है, यानी ऐसी लेयर बनाएगा जिसमें बहुत सारे छेद हो, पोर्स हो। अब इस लेयर को जैसे ही हम हटाएँगे तो हटाने पर हमें निडल शेप के मोनोक्लिनिक के एलोट्रॉप्स ऑब्टेन हो जाएँगे, मोनोक्लिनिक के क्रिस्टल ऑब्टेन हो जाएँगे। तो it means यहाँ पे when alpha sulphur heated at 369 kelvin and after cooling it formed porous layer, on removal of this por-, porous layer obtain needle shape crystal of beta sulphur. Next बात करें इसके अंदर तो अल्फा sulphur 369 केल्विन के नीचे प्रेजेंट होता है और बीटा sulphur जो है 369 केल्विन पर या उससे हायर या उससे हायर टेम्परेचर पर एग्जिस्ट करता है। नेक्स्ट बात करें इसके अंदर, इसका स्ट्रक्चर भी एस एट की फॉर्म में ही होता है या एग्जिस्ट भी करता है ये एस एट की तरह। नेक्स्ट बात करें इसके अंदर थर्ड जो है हमारे पास प्लास्टिक या गामा sulphur की, ये जो है एस सिक्स की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। अब इसका स्ट्रक्चर देखना है हमें सिर्फ, तो स्ट्रक्चर जो है इस तरीके से रिप्रेजेंट होता है। यहाँ पर छः sulphur के एलिमेंट मुझे रिप्रेजेंट करने हैं और इनको आपस में जोड़ा जाए तो जोड़ने पर एक चेयर लाइक स्ट्रक्चर बनेगा। तो इस तरीके से जो है ये तीनों फॉर्म एग्जिस्ट करती है।
हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो है वो है sulphur डाइऑक्साइड यानी कि S O two. First of all बात करेंगे method of preparation of sulphur dioxide. First method is lab method. Lab method के अंदर सोडियम सल्फाइड की रिएक्शन एसिड से करवानी है और एसिड से करवाते ही हमें एस ओ टू ऑब्टेन होगी। कैसे ऑब्टेन होगी देखते हैं। सोडियम सल्फाइड लिया हमने, इस सोडियम सल्फाइड की रिएक्शन हम एच सी एल से करवा रहे हैं तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगी और Na और Cl बाहर निकल जाएगा। It means NaCl निकल गया और लास्टली जो बचे वो SO2 बचा, वो एज it is हमें ऑब्टेन हो गई। इसी तरीके से हम सोडियम बाईसल्फाइड का यूज़ करके भी लैब के अंदर sulphur डाइऑक्साइड गैस का प्रिपरेशन कर सकते हैं। नेक्स्ट मेथड जो हमारा है वो है कॉमर्शियल मेथड। कॉमर्शियल मेथड के अंदर जो फर्स्ट मेथड है वो है from roasting of ores, sulphur ores, यानी sulphur ओर्स की हमें रोस्टिंग करनी है। तो यहाँ पर हमने एच जी एस लिया है और इस एच जी एस की रिएक्शन O2 से करवाएँ या एयर की प्रेजेंस में इसको बर्न करें तो बर्न करने पर एच जी रिड्यूस हो जाएगा और एस ओ टू गैस हमें जो है ऑब्टेन हो जाएगी। नेक्स्ट सेकंड मेथड जो हमारे पास है फ्रॉम बर्निंग ऑफ एयर, यानी कि sulphur को एयर में या ऑक्सीजन की प्रेजेंस में बर्न किया जाए तो भी sulphur डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होती है। नेक्स्ट टॉपिक जो है हमारा वो है property of sulphur dioxide. First property जो इसकी है, it is colourless pungent smell gas. Second, it is highly soluble in water. Water के अंदर सॉल्यूबल होता है क्योंकि वाटर के मॉलिक्यूल के साथ sulphur डाइऑक्साइड हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है। अब इनको सिलेंडर में फिल करने, अब इनको सिलेंडर में फिल करने के लिए कूलिंग इफेक्ट का यूज करके कंप्रेस किया जाता है। It means it filled in cylinder compressing at high pressure using cooling effect.
नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो है रिएक्शन विथ वाटर। तो वाटर से रिएक्शन करवाने पर वाटर और SO2 दोनों के मॉलिक्यूल ऐड हो जाएंगे और H2SO3 means sulphurous acid का फॉर्मेशन करेंगे। नेक्स्ट रिएक्शन है रिएक्शन विथ बेस। बेस के साथ जब रिएक्शन करवाई जाएगी तो सॉल्ट और वाटर बनेगा। तो यहाँ पर NaOH की रिएक्शन SO2 से करवाई है तो Na2CO3 और H2O बना है। इस रिएक्शन में NaOH base है तो SO2 जो वर्क कर रहा है वो एसिड का एसिड का वर्क कर रहा है और एसिड और बेस रिएक्शन करके वाटर प्लस सॉल्ट का फॉर्मेशन करते हैं। नेक्स्ट रिएक्शन जो है रिएक्शन विथ ऑक्सीजन या O2, तो SO2 की O2 से रिएक्शन करने पर SO3 यानी sulphur ट्राईऑक्साइड का फॉर्मेशन होता है। नेक्स्ट रिएक्शन जो है रिएक्शन विथ Cl2, ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। अब Cl2 की जब SO2 से रिएक्शन करवाई जाती है तो आपको कुछ नहीं करना है, एज it is दोनों के फॉर्मूलों को लिख देना है और लिखने के बाद जो हमारे पास कंपाउंड ऑब्टेन होगा उसको बोलते हैं सल्फ्यूराइल क्लोराइड। नेक्स्ट रिएक्शन जो है हमारे पास रिड्यूसिंग एजेंट, यानी SO2 जो है एक रिड्यूसिंग एजेंट का वर्क करता है। कैसे करता है देखते हैं, समझते हैं रिड्यूसिंग एजेंट के बारे में। तो यहाँ पर मैंने एक रिएक्शन लिखी है, इस रिएक्शन में SO2 की रिएक्शन मैंने KMnO4 से करवाई है। इस रिएक्शन के अंदर KMnO4 जो है उस KMnO4 पर प्लस सेवन चार्ज है और प्लस सेवन चार्ज से ये MnSO4 यानी कि प्लस टू चार्ज में कन्वर्ट होता है। तो यहाँ पर प्लस सेवन से प्लस, it means इसने इलेक्ट्रॉन गेन किए हैं और इलेक्ट्रॉन गेन करेगा इसका मतलब इसका रिडक्शन हुआ है, यानी SO2 KMnO4 का रिडक्शन करवा रहा है। इस कारण से SO2 यहाँ पर एक रिड्यूसिंग एजेंट का वर्क कर रहा है। तो ये था हमारा sulphur डाइऑक्साइड। नेक्स्ट कंटेंट जो हमारा है वो है oxo acid of sulphur. Sulphur के एट ऑक्सो एसिड है, उनमें से पहला ऑक्सो एसिड जो है वो है sulphurous acid H two S O three. Second oxo acid जो है वो है sulphuric acid H two S O four. Next इसी तरीके से थायोसल्फ्यूरिक एसिड और उसका जो फॉर्मूला है H two S two O three. Next है hyposulphurous acid H two S two O four. Next fifth oxo acid जो है वो है pyrosulphurous acid H two S two O five. Next sixth oxide जो है dithionic acid H two S two O six. Next fifth oxide जो है pyrosulphurous acid H two S two O five.
Next seventh oxide जो है pyrosulphuric acid H two S two O seven. और लास्ट जो ऑक्सो एसिड है वो polythionic acid H two S N O six, यानी एन जो है इंटीजर है, कुछ भी हो सकता है, वन टू थ्री फोर कुछ भी हो सकता है यहाँ पे। तो ये थे oxo acid of sulphur. Thank you.